स्टूडेंट, जैसा कि आप सभी को पता है कि प्रीवियस लेक्चर में हम लोगों ने क्लास 12th math का जो चैप्टर नंबर थ्री है matrix यानी कि आव्यूह, उसको हम लोगों ने क्या किया था प्रीवियस लेक्चर में Exercise 3.3 स्टार्ट कर दिया था। उसमें मैंने कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट थे, बेसिक टर्म थे, वो सारी चीज़ें मैंने उसमें बताई थी। प्लस उसमें मैंने आपको क्वेश्चन नंबर वन और टू दोनों ही सॉल्व करा दिया था, उसके जितने भी पार्ट थे सारे सॉल्व करा दिया था। तो लेक्चर आपका चैनल पर पड़ा हुआ है, आप जा करके देख सकते हैं। आज के इस लेक्चर में हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं क्वेश्चन नंबर थ्री से। तो देखिए Exercise 3.3 का हम लोग क्वेश्चन नंबर थ्री से स्टार्ट करेंगे। क्वेश्चन नंबर थ्री की बात करेंगे तो क्वेश्चन नंबर थ्री में बोल रहा है यदि ए डैश बराबर हमारे पास एक Matrix दे रखा है तथा बी बराबर हमारे पास एक Matrix दे रखा है तो सत्यापित कीजिए। सेम अगर आप पिछला लेक्चर देखे होंगे प्रीवियस वाला जिसमें क्वेश्चन नंबर टू सॉल्व किया था, तो सेम क्वेश्चन नंबर टू पर बेस्ड है ये, ठीक। तो इसके दो पार्ट दे रखे हैं। पहले पार्ट में दो बोल रहा है ए प्लस बी का होल डैश बराबर होगा A dash plus B dash के, ठीक। तो हमारे पास ए दे रखा है, ए मतलब ए डैश दे रखा है तो ए निकालना है। तो देखिए मैंने आपको प्रॉपर्टी बताई थी बेसिक कॉन्सेप्ट में, सबसे पहली प्रॉपर्टी बताई थी अगर किसी का ट्रांसपोज है, अगर उसका फिर से ट्रांसपोज निकालेंगे तो वो ए के बराबर आएगा, ठीक। मैंने बताया था ए अगर आपके पास एक Matrix है उसका ट्रांसपोज है, ट्रांसपोज का फिर से ट्रांसपोज निकालेंगे तो वो ए के बराबर आएगा। तो बेसिक कॉन्सेप्ट वाली वीडियो आप जाकर ज़रूर से देखना, ठीक। तो अब हमारे पास ए दे रखा है, ए का ट्रांसपोज अगर हम लोग फिर से निकालेंगे तो ए आ जाएगा। तो यहाँ से लिखेंगे ए का ट्रांसपोज ये दे रखा है, इसका फिर से ट्रांसपोज निकालेंगे तो ए आएगा। तो आओ देखते हैं क्या आएगा। ये ए ट्रांसपोज दे रखा है, इसका फिर से ट्रांसपोज निकालोगे तो जो रो में दे रखा है उसको कॉलम में बदल देंगे। तो जैसे थ्री फोर ये रो में था, minus one zero two one, तो ये हमारे पास ए आ गया और बी हमारे पास क्वेश्चन में ही दे रखा है। तो सबसे पहले हम निकालेंगे ए प्लस बी, तो यहाँ से निकालते हैं ए प्लस बी। तो देखो ए ये दे रखा है, बी ये दे रखा है, दोनों को जोड़ना है, इसको और इसको जोड़ना है। डायरेक्ट करेंगे क्योंकि जोड़ना घटाना ये सारी चीज़ें हम लोगों ने पिछले एक्सरसाइज में ही सीख लिया है, ठीक। तो हम लोग क्या करेंगे, Matrix ए और बी को ऐड करेंगे। तो देखिए हम लोग ऐड करते हैं, कैसे करेंगे, तो यहाँ से थ्री और यहाँ से हम लोग करेंगे थ्री माइनस वन, कितना आएगा हमारे पास, टू आएगा। तो यहाँ से लिखेंगे टू। उसी तरीके से हम लोग क्या करेंगे, टू और माइनस माइनस, यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, टू और माइनस वन कितना आएगा हमारे पास, वन आएगा। स्टूडेंट देखो यहाँ पे एक छोटी सी मिस्टेक है। मिस्टेक क्या है, देखो रो को मैंने कॉलम में चेंज करना था ना, तो टू और फोर को मैंने कॉलम में चेंज किया, वन और देखो माइनस वन और टू, तो माइनस वन यहाँ पर कर लो टू, एक छोटी सी मिस्टेक है, यहाँ पे कर लो टू। उसके बाद ज़ीरो और वन था तो टू के प्लेस पे कर लो ज़ीरो, बस इतना सा चेंज कर लो, बाकी सब सही रहेगा। अब ऐड करोगे तो अब ईजिली हमारा यहाँ पे ये ऐड हो जाएगा। अब वन और प्लस ज़ीरो यानी कि आएगा वन, ठीक। उसी तरीके से वन प्लस फोर आएगा हमारे पास फाइव, और टू प्लस टू हमारे पास आएगा फोर, और यहाँ से थ्री प्लस वन फोर आएगा। तो ये ए प्लस बी था। अब हम निकालते हैं यहाँ से ए प्लस बी का ट्रांसपोज, ठीक। ए प्लस बी का ट्रांसपोज निकालिए, तो क्या करेंगे, जो रो में दे रखा है उसको कॉलम में, तो यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, लिखेंगे टू और यहाँ से हम लोग लिखेंगे क्या, वन वन और फाइव फोर फोर। तो ये हमारे पास ए प्लस बी का होल का ट्रांसपोज आ गया। तो यहाँ से देखो ए डैश दे रखा है, बी डैश निकालना है, ठीक। ए डैश यहाँ से लिखेंगे A dash plus B dash, ठीक, इक्वल टू ए डैश की वैल्यू आपको क्वेश्चन में दे रखी है three four minus one two zero one. तो ये ए डैश दे रखा है प्लस बी डैश करना है। बी की हमारे पास वैल्यू क्या दे रखी है, ये दे रखी है। बी डैश करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, जो रो में दे रखा है उसको कॉलम में, जैसे ये रो में है तो इसको कॉलम में, तो माइनस वन टू और वन वन टू थ्री, तो ये हमारे पास हो गया। अब इन दोनों को ऐड करिए, इसके बराबर आना चाहिए, ठीक। तो ऐड करते हैं हम लोग सीधे सीधे टू मतलब थ्री माइनस वन कितना आएगा हमारे पास, थ्री माइनस वन यहाँ से हमारे पास आएगा टू, ठीक। उसी तरीके से फोर प्लस वन कितना आएगा, फाइव तो आएगा। उसके बाद माइनस वन प्लस टू कितना आएगा, वन आएगा। टू प्लस टू फोर आएगा। उसी तरीके से ये आएगा वन, उसी तरीके से ये आपका वन है तो ये वन वन, देखो वन प्लस थ्री कितना आएगा, फोर आएगा। तो देखो ये वाली matrix और ये वाली matrix बराबर है, तो इस कंडीशन में हम कह सकते हैं ए प्लस बी का होल डैश बराबर है A dash plus B dash के। तो पहला पार्ट इस तरीके से हो जाता है हमारा कंप्लीट। एल एच एस बराबर आर एच एस हम लोगों ने प्रूफ करके दिखा दिया, तो ये पार्ट हो जाता है हमारा कंप्लीट। उसी तरीके से सेकेंड पार्ट की बात करेंगे तो सेकेंड पार्ट में भी वही करना है हमें। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले ए माइनस बी निकालेंगे, ठीक। तो यहाँ से लिख लेना सेकेंड पार्ट। अब निकालेंगे ए माइनस बी, तो सबसे पहले ए माइनस बी निकालते हैं। ए हम लोगों ने ये निकाल रखा है तो ए माइनस बी करेंगे। सबसे पहले ए वाली लिख लेते हैं, three four minus one two zero और वन, तो ये ए हो गया। माइनस इसमें करेंगे बी, बी करेंगे, बी हमारे पास है minus one two one one two three, ये हमारे पास है। अब इसको माइनस करिए तो माइनस करने पे क्या आएगा, थ्री और ये माइनस माइनस प्लस, तो यानी कि हमारे पास ये कितना आ जाएगा, फोर आ जाएगा। और माइनस वन माइनस थ्री कितना आएगा, मा-, मतलब माइनस वन माइनस का टू तो माइनस का थ्री आ जाएगा। उसी तरीके से ज़ीरो माइनस वन यानी कि माइनस वन आएगा। उसी तरीके से फोर माइनस वन यानी कि हमारे पास कितना आएगा, थ्री आएगा। और टू माइनस टू ज़ीरो आएगा, वन माइनस थ्री यानी कि माइनस का टू आएगा। तो ये हमने ए माइनस बी निकाल लिया। अब हम देखो ए माइनस बी का डैश निकालना है ना, तो हम यहाँ पे लिखेंगे ए माइनस बी का डैश, ठीक। तो क्या करना है, जो रो में दे रखा है उसको कॉलम में four minus three minus one three zero minus two, तो ये हो गया। उसी तरीके से ए, देखो हम लोगों ने ए डैश बी डैश हम लोगों ने निकाला था। देखो ये ए डैश है जो कि क्वेश्चन में ही दे रखा है और ये बी डैश हमने निकाल लिया। जैसे पिछले वाले पार्ट में जोड़ा था, इसमें हमें घटाना है, तो यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, A dash minus B dash करेंगे तो ये इसके बराबर आना चाहिए, ठीक। तो यहाँ से लिखेंगे ए डैश ए डैश या फिर ट्रांसपोज कर लो माइनस बी डैश, ठीक। तो ये देखो हम लोग यहाँ पे वैल्यू लिखते हैं ए डैश बी डैश की, तो यहाँ से हम लोग वैल्यू लिखेंगे। ए डैश की वैल्यू ये है जो कि है three minus one zero four two one, ये ए डैश है हमारे पास, माइनस करेंगे इसमें minus one one two two one three. अब इसको क्या करना है, दोनों को माइनस करना है और इसके बराबर ले आकर प्रूफ करना है, ठीक। साफ साफ दिख रहा है हमारे पास थ्री और माइनस माइनस ये देखो प्लस हो जाएगा, तो थ्री प्लस वन हो जाएगा फोर, फोर माइनस थ्री कितना, फोर माइनस वन कितना थ्री हो जाएगा। उसी तरीके से माइनस वन और माइनस टू माइनस थ्री हो जाएगा। इसी तरीके से सारे टर्म हो जाएंगे, two minus two zero, zero minus one यानी कि minus one, one minus three यानी कि माइनस का टू। तो देखो ये वाली Matrix ये वाली Matrix सेम दिख रही है, तो इस कंडीशन में हम लोग कह देंगे कि एल एच एस बराबर आर एच एस। तो ये भी पार्ट हो जाता है हमारा कंप्लीट। तो ये थे हमारे क्वेश्चन नंबर थ्री के दोनों पार्ट। अब हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। सो स्टूडेंट ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर फोर। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर में हमारे पास क्या बोल रहा है, यदि ए डैश बराबर हमारे पास एक Matrix दे रखी है और बी हमारे पास एक Matrix दे रखी है, तो ए प्लस बी का होल डैश हमें ज्ञात करना है, ठीक। तो बेसिक सा क्वेश्चन है, देखो ए डैश दे रखा है, सबसे पहले तो ए निकालेंगे, ठीक। तो यहाँ से हम सभी जानते हैं, हमने पहली प्रॉपर्टी पढ़ी थी, क्या पढ़ी थी कि ए डैश अगर आपके पास दे रखा है उसका फिर से डैश निकालेंगे तो वो ए के बराबर आएगा। ये पहली प्रॉपर्टी और मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है। तो ए डैश है हमारे पास, इसका फिर से हम डैश निकालते हैं, यानी कि इस वाली Matrix का हम लोग फिर से ट्रांसपोज निकालेंगे। तो जो रो में है वो कॉलम में, जैसे माइनस टू थ्री ये कॉलम में कर दिया, अब वन और टू ये भी कॉलम में कर दिया। तो ये ए डैश का डैश निकाला तो ये आपका किसके बराबर आ गया, ये आपका ए के बराबर आ गया, ठीक। तो ये ए वाली Matrix आ गई, ये बी वाली Matrix. अब हम करेंगे ए प्लस टू बी, ठीक। तो टू बी निकालना है तो बहुत ईजी है, आपके पास बी दे रखा है, टू बी का मतलब इस वाले Matrix में सारे एलिमेंट से टू से मल्टीप्लाई, वन का माइनस वन का टू से मल्टीप्लाई तो माइनस टू, ज़ीरो से तो ज़ीरो और वन से तो टू और टू से तो फोर। तो ये हमने टू बी निकाल लिया। अब हम दोनों को माइनस करके मतलब जोड़ के ट्रांसपोज निकालेंगे। A plus B, A plus two B equal to A वाली Matrix लिखेंगे minus two one three two, ये हमने लिख दिया, प्लस टू बी करेंगे तो minus two zero two four. तो पहले हम ए प्लस टू बी निकालते हैं, फिर उसका transpose A plus two B equal to add कर दीजिए, माइनस टू माइनस टू कितना हो जाएगा, माइनस का फोर हो जाएगा, ठीक। उसी तरीके से वन प्लस ज़ीरो वन हो जाएगा, थ्री प्लस टू कितना होगा, फाइव होगा, टू प्लस फोर सिक्स हो जाएगा। तो ये हमने ए प्लस टू बी निकाला है, लेकिन ए प्लस टू बी का डैश निकालना है हमें, तो लिखेंगे ए प्लस टू बी का होल डैश इक्वल टू क्या करना है, सिर्फ रो में जो दे रखा है उसको कॉलम में, जैसे माइनस फोर और वन, फाइव और सिक्स। तो ये पार्ट हो जाता है हमारा यहाँ से कंप्लीट। क्वेश्चन नंबर फोर हमारा हो जाता है कंप्लीट। अब हम लोग चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
सो स्टूडेंट ये रहा हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव में क्या बोल रहा है, ए तथा बी आव्यूह के लिए सत्यापित कीजिए ए बी का डैश बराबर होगा बी डैश ए डैश के। ये भी एक प्रॉपर्टी होती है, मैंने प्रॉपर्टी बेसिक कॉन्सेप्ट का जो लेक्चर इससे इसके प्रीवियस लेक्चर में लिया था उसमें मैंने बताया था चार प्रॉपर्टी, वो चारों प्रॉपर्टी अगर आप पढ़े होंगे तो आपको अच्छी तरीके से याद होगा। तो इसमें देखिए हमारे पास दे रखा है, दो पार्ट हमारे पास दे रखे हैं, पहले पार्ट को पहले सॉल्व करेंगे फिर दूसरे पार्ट को। तो पहले पार्ट में ए और बी की वैल्यू हमारे पास अलग दे रखी है, दूसरे पार्ट में अलग दे रखी है। तो पहले पार्ट में ए की वैल्यू ये दे रखी है, बी की वैल्यू ये दे रखी है। हमें कहा जा रहा है ए और बी को मल्टीप्लाई कीजिए फिर उसका ट्रांसपोज निकालिए, तो वो बराबर होना चाहिए बी डैश ए डैश के। तो सिंपल है, सबसे पहले हम लोग ए डैश बी डैश निकाल लेते हैं। तो यहाँ से हम लोग लिखेंगे ए डैश, ठीक। तो यहाँ से ए डैश कितना आएगा, जो रो में है उसको कॉलम में, तो जैसे ये कॉलम में है तो इसको हम रो में चेंज कर देंगे, वन माइनस फोर और ये थ्री, तो ये हमने ए डैश निकाल लिया। इसी तरीके से हम लोग को बी डैश भी निकाल लेना है, तो बी डैश बराबर ये हमारे पास रो में दे रखा है, इसको कॉलम में माइनस वन टू और वन, तो ये हमारे पास बी डैश हो गया। अब हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले ए और बी को मल्टीप्लाई करते हैं, तो ए बी बराबर, तो यहाँ से हम लोग लिखेंगे वन माइनस फोर थ्री, तो ये कर दिया। अब इसका मल्टीप्लाई वन टू वन इससे करेंगे, ठीक। तो ए बी को हम लोग निकालेंगे तो कितना आएगा, देखिए वन का मल्टीप्लाई माइनस वन से, जैसे ए बी बराबर यहाँ से हम लोग लिखेंगे वन का मल्टीप्लाई माइनस वन से तो माइनस वन, वन का मल्टीप्लाई टू से तो टू, वन का मल्टीप्लाई वन से तो वन। उसी तरीके से माइनस फोर का मल्टीप्लाई माइनस वन से तो आएगा माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो आएगा फोर, फोर माइनस फोर का मल्टीप्लाई टू से तो माइनस का एट, माइनस फोर का मल्टीप्लाई वन से तो माइनस का फोर, थ्री का मल्टीप्लाई माइनस वन से तो माइनस का थ्री, थ्री का मल्टीप्लाई टू से तो सिक्स, थ्री का मल्टीप्लाई वन से तो कितना आएगा थ्री। तो ये ए बी निकल गया। ए बी का डैश निकालो, ए बी इसका डैश निकालेंगे तो कितना आएगा, देखो जो रो में है उसको कॉलम में तो माइनस वन टू वन, तो ये हो गया four minus eight minus four minus three six और थ्री, तो ये ए मतलब ए बी का होल डैश आ गया। अब हम लोग क्या करेंगे, बी डैश और ए डैश को मल्टीप्लाई करेंगे, इसके बराबर आना चाहिए। मतलब ये देखो हमारे पास एल एच एस की वैल्यू आ गई। अब हम लोग आर एच एस निकालेंगे तो बी डैश ए डैश, तो बी डैश की वैल्यू हमारे पास दे रखी है माइनस वन टू और वन, ठीक। अब यहाँ पे हम ए डैश की वैल्यू लिखेंगे वन माइनस फोर और थ्री। अब इसको मल्टीप्लाई कीजिए तो बी डैश ए डैश बराबर, तो अब इसको मल्टीप्लाई करते हैं और देखते हैं यहाँ पे कि हमारे पास ये एल एच एस के बराबर आता है कि नहीं, यानी कि इस matrix के बराबर आता है कि नहीं। तो मल्टीप्लाई करेंगे सिंपल तरीके से, माइनस वन का मल्टीप्लाई वन से तो माइनस वन, माइनस वन का मल्टीप्लाई माइनस फोर से तो फोर, उसी तरीके से माइनस वन का मल्टीप्लाई थ्री से तो माइनस का थ्री, टू का मल्टीप्लाई वन से तो टू, टू का मल्टीप्लाई माइनस फोर से तो माइनस एट, टू का मल्टीप्लाई थ्री से तो सिक्स, वन का मल्टीप्लाई वन से तो वन, वन का मल्टीप्लाई माइनस फोर से तो कितना आएगा हमारे पास, हमारे पास आएगा यहाँ से हमारे पास आएगा माइनस का फोर, वन का मल्टीप्लाई थ्री से तो थ्री। तो ये देखो ये वाली Matrix और ये वाली Matrix दोनों ही सेम दिख रही है, तो इस कंडीशन में हम लोग कहेंगे एल एच एस बराबर आर एच एस या फिर आर एच एस बराबर एल एच एस। तो ये पार्ट हो गया हमारा कंप्लीट। अब इसी तरीके से इस क्वेश्चन के सेकेंड वाले पार्ट को सॉल्व करते हैं। सो स्टूडेंट ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव का सेकंड पार्ट। इसमें ए और बी की वैल्यू चेंज कर दी गई है, बाकी हमें इसमें भी यही करना है, एल एच एस बराबर आर एच एस करना है, ठीक। तो ए दे रखा है, बी दे रखा है, सबसे पहले ए डैश निकाल लीजिए। तो ए डैश निकालेंगे तो ज़ीरो वन टू ये आ गया। इसी तरह इसी तरीके से बी डैश निकालेंगे तो ये आएगा हमारे पास वन फाइव और सेवन ये आ जाएगा, ठीक। अब हमें क्या करना है, ए बी का मल्टीप्लाई करेंगे तो ए बी का मल्टीप्लाई करेंगे तो ये देखिए ज़ीरो वन टू ये कर दिया और यहाँ से वन फाइव सेवन ये हमने कर दिया। अब ए बी की वैल्यू निकालते हैं तो A B equal to value निकालेंगे तो कैसे, ज़ीरो का मल्टीप्लाई वन से करेंगे तो कितना आएगा, ज़ीरो आएगा। ज़ीरो का मल्टीप्लाई फाइव से तो भी ज़ीरो, ज़ीरो का मल्टीप्लाई सेवन से तो भी ज़ीरो, वन का मल्टीप्लाई वन से तो वन, वन का मल्टीप्लाई फाइव से तो फाइव, सेवन से तो सेवन, उसी तरीके से टू का मल्टीप्लाई वन से तो टू, टू का मल्टीप्लाई फाइव से तो टेन, उसी तरीके से टू का मल्टीप्लाई सेवन से तो फोर्टीन। तो ये ए बी आ गया। अब ए बी डैश निकालते हैं तो ए बी डैश निकालना बहुत बड़ी बात नहीं है, जो रो में दे रखा है वो उसको कॉलम में, तो ये ज़ीरो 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 ये रो में था, इसको कॉलम में one five seven two ten fourteen, तो ये हमारे पास ए बी डैश आ गया। अब हम लोग क्या करेंगे, बी देखो ये हमारे पास किसकी वैल्यू आ गई, ये हमारे पास एल एच एस यानी कि ए बी डैश ये हमारे पास आ गया। अब हमें प्रूफ करना है कि बी डैश ए डैश इसको और इसको मल्टीप्लाई करें और इसके बराबर आना चाहिए। तो चलो हम लोग यहाँ से लिखते हैं बी डैश और ए डैश। सबसे पहले बी डैश की वैल्यू लिखेंगे जो कि है वन, यहाँ से देखो बी डैश की वैल्यू है वन फाइव सेवन, उसी तरीके से ए डैश की वैल्यू है ज़ीरो वन टू, यहाँ पे ये हमने लिख रखी है। अब इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं और इसके बराबर प्रूफ करके दिखा देते हैं। तो यहाँ से लिखेंगे बी डैश ए डैश बराबर मल्टीप्लाई करेंगे तो वन का मल्टीप्लाई किससे होगा, ज़ीरो से, तो आएगा कितना हमारे पास, ज़ीरो आएगा, ठीक। उसी तरीके से वन का मल्टीप्लाई वन से करेंगे तो वन आएगा, वन का मल्टीप्लाई टू से करेंगे तो टू आएगा, फाइव का मल्टीप्लाई ज़ीरो से तो भी ज़ीरो, फाइव का मल्टीप्लाई वन से तो फाइव, फाइव का मल्टीप्लाई टू से तो टेन, सेवन का मल्टीप्लाई ज़ीरो से तो ज़ीरो, सेवन का मल्टीप्लाई वन से तो सेवन और सेवन का मल्टीप्लाई टू से तो फोर्टीन। तो देखो ये वाली Matrix और ये वाली Matrix दोनों सेम है, तो इस कंडीशन में हम लोग कह सकते हैं कि एल एच एस बराबर आर एच एस। तो ये भी पार्ट हो जाए हो जाता है हमारा कंप्लीट। इसी तरीके से क्वेश्चन नंबर फाइव हमारा पूरा हो जाता है कंप्लीट। अब हम लोग चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
सो स्टूडेंट ये रहा हमारा question number six. Question number six में भी टोटल दो पार्ट दे रखे हैं। पहले पार्ट की पहले बात करते हैं, उसके बाद दूसरे पार्ट को हम लोग सॉल्व करेंगे। तो इस क्वेश्चन में बोल रहा है ए बराबर एक Matrix दे रखा है, हो तो सत्यापित कीजिए ए डैश ए बराबर आई। आई से क्या होता है, आइडेंटिटी Matrix, जिसके विकर्ण पर सिर्फ ज़ीरो हो, बाकी मतलब जिसके विकर्ण पर सिर्फ वन हो बाकी सब ज़ीरो हो, तो उस, उस टाइप की Matrix को हम लोग तत्समक आव्यूह यानी कि डायगोनल Matrix कहते हैं। ठीक, तो यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, ए दे रखा है हमारे पास, ए डैश निकालेंगे। तो सबसे पहले ए दे रखा है, ए डैश निकाल लेते हैं। क्या करना होगा इसके लिए, cos cos alpha sine alpha, उसी तरीके से माइनस का साइन अल्फ़ा और क्या हो जाएगा हमारे पास, कॉस अल्फ़ा हो जाएगा। तो ये ए डैश निकल गया। अब हमें ए डैश और ए को मल्टीप्लाई करना है, तो यहाँ से लिखेंगे ए डैश और ए, ठीक, इक्वल टू ए डैश की वैल्यू पहले लिखिए जो कि है cos alpha minus sine alpha sine alpha cos alpha. ठीक, अब उसी तरीके से हम लोग लिखेंगे ए की वैल्यू जो कि है cos alpha sine alpha minus sine alpha cos alpha. ठीक, ये दे रखी है। अब हम लोग क्या करते हैं, इसको मल्टीप्लाई करते हैं। तो A dash A, A dash A बराबर, यहाँ से देखिए इस वाली रो को इस वाली कॉलम से कॉस अल्फ़ा का मल्टीप्लाई कॉस अल्फ़ा से करेंगे तो cos square alpha minus sine alpha का मल्टीप्लाई माइनस साइन अल्फ़ा से, तो माइनस माइनस तो प्लस हो जाएगा, तो साइन अल्फ़ा का मल्टीप्लाई साइन अल्फ़ा से तो साइन स्क्वायर अल्फ़ा आ जाएगा। अब इस वाली रो का इस वाले कॉलम से कॉस अल्फ़ा का मल्टीप्लाई साइन अल्फ़ा से, तो यहाँ से cos alpha into sine alpha minus sine alpha का मल्टीप्लाई कॉस अल्फ़ा से, तो minus sine alpha cos alpha. ठीक, तो यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, अब उसी तरीके से इस वाली रो को इस वाले कॉलम से, तो साइन अल्फ़ा का मल्टीप्लाई कॉस अल्फ़ा से, तो साइन अल्फ़ा कॉस अल्फ़ा, और इसका मल्टीप्लाई हम लोग इससे करेंगे तो माइनस का साइन अल्फ़ा कॉस अल्फ़ा। ठीक, उसी तरीके से अब इसका मल्टीप्लाई इससे, तो साइन अल्फ़ा का मल्टीप्लाई साइन अल्फ़ा से, तो sine square alpha plus cos alpha का मल्टीप्लाई कॉस अल्फ़ा से, तो कॉस स्क्वायर अल्फ़ा। ठीक, तो यहाँ से देखिए हमारे पास क्या आ जाएगा, यहाँ से हम लोग देखेंगे ए इन ए डैश बरा ए डैश ए बराबर, इसकी वैल्यू हम सभी जानते हैं वन होती है, cos square alpha plus sine square alpha one हो जाएगा। और ये देखो पूरा टर्म यहाँ से ये कैंसिल हो जाएगा, क्योंकि ये जो वैल्यू यहाँ पे पॉजिटिव में है वही वैल्यू यहाँ पे निगेटिव में है। ठीक, तो ये ज़ीरो हो गया और ये भी ज़ीरो आ गया, और इसकी वैल्यू भी क्या होती है, वन होती है। तो इस टाइप की Matrix को जिसके विकर्ण पर वन हो बाकी सब ज़ीरो हो, तो इस टाइप की Matrix को हम लोग आई से दिखाते हैं, यानी कि इस केस में हम कह सकते हैं कि ए डैश ए बराबर आई। तो इसी तरीके से ये पार्ट हमारा हो जाता है पहला पार्ट सॉल्व। अब चलते हैं अब इसके क्वेश्चन नंबर सिक्स के सेकेंड पार्ट की तरफ।
सो स्टूडेंट, जिस तरीके से क्वेश्चन नंबर सिक्स का पहला वाला पार्ट था, सेम उसी तरीके से क्वेश्चन नंबर सिक्स का सेकंड वाला पार्ट है। इसमें सिर्फ ए की वैल्यू चेंज कर दी गई है। उसमें बोल रहा है हो ए बराबर एक Matrix हो तो सत्यापित कीजिए ए डैश ए बराबर आई, यानी कि आइडेंटिटी Matrix प्रूफ करके दिखाना है हमें, ठीक। तो ए दे रखा है, सबसे पहला काम हम ए डैश निकालेंगे जैसे पिछले क्वेश्चन में किया। तो यहाँ से लिखेंगे जो रो में है उसको कॉलम में, तो साइन अल्फा इंटू मतलब कॉस अल्फा, ठीक। अब ये रो में है तो इसको कॉलम में माइनस का कॉस अल्फा और ये साइन अल्फा। अब दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, किसको सर, ए डैश और ए को। तो लिखेंगे पहले ए डैश और ए बराबर, ए डैश की वैल्यू पहले लिखेंगे तो sine alpha minus cos alpha cos alpha sine alpha. तो ये ए डैश की वैल्यू, अब इसमें मल्टीप्लाई करेंगे ए डैश ए की वैल्यू, ठीक। तो ए की वैल्यू है साइन अल्फा, ये देखो, उसी तरीके से cos alpha minus cos alpha sine alpha. तो ये हो गया हमारे पास ए की वैल्यू। अब दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, इजी होता है मल्टीप्लाई करना। कैसे सर, इस वाली रो को उठाइए, इस कॉलम से मल्टीप्लाई, साइन अल्फा का साइन अल्फा से करेंगे तो sine square alpha minus cos alpha का माइनस कॉस अल्फा से करेंगे तो माइनस माइनस पहले तो प्लस, उसी तरीके से कॉस अल्फा का कॉस अल्फा से तो कॉस स्क्वायर अल्फा। अब इस वाली रो का इससे करेंगे तो साइन अल्फा का मल्टीप्लाई कॉस अल्फा से तो sine alpha cos alpha plus होता है, लेकिन यहाँ पे हम कर रहे हैं किससे, माइनस कॉस अल्फा का मल्टीप्लाई साइन अल्फा से तो माइनस का कॉस अल्फा साइन अल्फा, ठीक, ये हो गया हमारे पास। अब देखो हम क्या करेंगे, अब इस वाली रो को इससे करेंगे तो sine cos alpha into sine alpha, तो यहाँ से लिखेंगे cos alpha sine alpha, sine alpha का मल्टीप्लाई माइनस कॉस अल्फा से तो माइनस हो जाएगा साइन अल्फा कॉस अल्फा, ठीक। अब इसका मल्टीप्लाई आप इससे करो तो कॉस अल्फा का मल्टीप्लाई कॉस अल्फा से तो cos square alpha plus sine sine alpha का मल्टीप्लाई साइन अल्फा से साइन स्क्वायर अल्फा। तो इससे देखो ये कैंसिल हो जाएगा दोनों। अब हमारे पास आएगा क्या, यहाँ से ए डैश बराबर इसकी वैल्यू होती है हमारे पास वन, तो ये वन और ये ज़ीरो, ये भी ज़ीरो और ये भी वन, तो इस तरीके से ये होता है आइडेंटिटी। तो इस केस में हम लोग कह सकते हैं कि ए डैश ए बराबर आई, यानी कि आइडेंटिटी Matrix. तो ये हमारे पास हो गया इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर। स्टूडेंट अब हम लोग चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सो स्टूडेंट ये रहा हमारा next question. Question number seven में देखिए क्या बोल रहा है, दो पार्ट दे रखे हैं। पहले पार्ट में बोल रहा है सिद्ध कीजिए कि आव्यूह ए बराबर हमें दे रखा है एक सममित आव्यूह है, यानी कि सिमेट्रिक Matrix है। अच्छा, बेसिक कॉन्सेप्ट वाले लेक्चर में मैंने क्या बताया था कि कोई भी Matrix सिमेट्रिक Matrix यानी कि सममित आव्यूह कब कहलाएगा, जब उसका अगर ए बराबर एक Matrix है तो उसका अगर आप ट्रांसपोज निकालो तो फिर से ए के बराबर आ जाए, तो इस कंडीशन में हम लोग कहते हैं उसको सममित आव्यूह यानी कि सिमेट्रिक Matrix. ये होती है सिमेट्रिक Matrix की कंडीशन, ठीक। तो ए दे रखा है, ए डैश सबसे पहले निकालते हैं, ठीक। ए डैश निकालेंगे तो कितना आएगा, वन माइनस वन फाइव, उसके बाद माइनस वन टू, उसी तरीके से फाइव और ये वन और थ्री। तो ये देखो, अब देखो इस वाली matrix और इस वाली matrix में कोई भी फ़र्क दिख रहा है क्या? सारे एलिमेंट मैच हो रहे हैं। तो ये किसका काम कर रहा है? ये ए, जब ये इससे मैच हो रहा है तो ये ए का काम कर रहा है, यानी कि ए डैश बराबर हम इस matrix को ए कह सकते हैं। तो इस यही हो गया हमारा छोटा सा क्वेश्चन, सममित आव्यूह हमने प्रूफ करके दिखा दिया, क्योंकि ए डैश अगर एक ए बराबर एक matrix है उसका ट्रांसपोज निकालो फिर से ए के बराबर आ जाए तो सममित आव्यूह कहलाता है। That's it. उसी तरीके से सेकेंड पार्ट में हम हम लोग को उसका उल्टा पूछा गया है। सेकंड पार्ट में बोला सिद्ध कीजिए कि आव्यूह ए बराबर इतना एक विषम सममित आव्यूह यानी कि स्क्यू सिमेट्रिक matrix है। तो स्क्यू सिमेट्रिक matrix की क्या कंडीशन होती है कि अगर आपके पास ए बराबर एक matrix है तो उसका अगर आप ट्रांसपोज निकालें तो माइनस ए के बराबर आ जाए, तो इस कंडीशन में विषम सममित आव्यूह यानी कि स्क्यू सिमेट्रिक matrix होता है। तो ए दे रखा है, ए डैश निकालते हैं, ए डैश निकालेंगे तो आएगा ज़ीरो और यहाँ से आएगा यहाँ से हमारे पास आएगा वन और आएगा हमारे पास माइनस वन, ठीक, माइनस वन ज़ीरो वन और वन माइनस वन ज़ीरो। तो ये हमने ए डैश निकाल दिया। अब स्टूडेंट यहाँ से ध्यान से देखो, आपके पास ए वाली एक matrix दे रखी है ना, इसमें से अगर आप माइनस को कॉमन कर लो, जो ए वाली matrix है उसमें से हम क्या कर रहे हैं, माइनस को कॉमन कर रहे हैं, तो माइनस लिख दिया और ए लिख दिया इक्वल टू, अब ए में से माइनस को कॉमन करो तो ज़ीरो माइनस प्लस नहीं होता, जब माइनस कॉमन करोगे ना तो जो माइनस में है वो प्लस में हो जाएगा और जो प्लस में है वो माइनस में हो जाएगा, ठीक। तो यहाँ से देखो ज़ीरो प्लस माइनस नहीं होता तो ज़ीरो ज़ीरो ही रहेगा, वन प्लस में है तो ये माइनस का वन हो जाएगा, यहाँ पे माइनस वन था तो ये प्लस का वन हो जाएगा, ठीक, माइनस करने का यही फ़ायदा है। और माइनस वन था तो ये प्लस का वन हो जाएगा, ज़ीरो का भी प्लस माइनस नहीं होता, माइनस यहाँ पे वन था तो ये माइनस का वन हो जाएगा, को माइनस कॉमन लेने पर ये भी वन है तो ये भी माइनस का वन हो जाएगा, माइन वन मतलब माइनस कॉमन करने पर ये माइनस वन है तो ये प्लस का वन, और ज़ीरो प्लस माइनस कभी भी नहीं होता, ठीक। तो यहाँ से अगर हम लोग देखें इस वाली matrix और इस वाली matrix में कोई भी फ़र्क नहीं है, तो इस कंडीशन में हम लोग कह सकते हैं माइनस ए बराबर है ए डैश के। तो इस कंडीशन में हम लोग ये भी तो कह सकते हैं कि ए डैश, या फिर आप ये कह लो कि माइनस ए बराबर है ए डैश के, या फिर आप कह दो ए डैश बराबर है माइनस ए के। तो ये हो गया हमारे पास स्क्यू सिमेट्रिक matrix की डिफिनेशन, यानी कि विषम सममित आव्यूह इसी को हम लोग कहते हैं। तो इसी तरीके से ये छोटा सा क्वेश्चन था, क्वेश्चन नंबर सेवन हमारा हो जाता है कंप्लीट। बाकी के जो क्वेश्चन बच रहे हैं उसको हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। I hope कि जितने भी क्वेश्चन मैंने आपको सॉल्व करा है वो सारे ही क्वेश्चन आपको समझ में आए होंगे। किसी भी क्वेश्चन में कोई भी डाउट है तो सीधे कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए। All the best.